Hi guys, welcome back to ILM Academy and today in this video we are doing a new topic, ठीक है, और नए टॉपिक को स्टार्ट करने लगे हैं और उस टॉपिक का नाम है ट्रिग्नोमेट्रिक रेशोज, ठीक है। ये आपको स्क्रीन में भी सामने लिखा हुआ नज़र आ रहा होगा टॉपिक का नेम, ठीक है। अच्छा जी, हमने पहले जो हम कर रहे थे पाइथागोरस थ्योरम और पिछली वीडियोस में, उसमें हमने ट्रायंगल, राइट एंगल ट्रायंगल की साइड्स निकालने के तरीके और ये वो सब कुछ आ, पता किया था। अब इसके अंदर तीन नई चीज़ें ऐड हो रही हैं, ठीक है। वो ये चीज़ें ऐड हो रही हैं इस टॉप चैप्टर के अंदर के आपने तीन चीज़ें जो ऐड हो रही हैं उनके नेम में एक आता है हमारे पास साइन, ठीक है, ठीक है, जिसको अगर आप अपने कैलकुलेटर पे गौर से देखो तो छोटा सा एस आई एन लिखा हुआ होता है साइन के नाम से, ठीक है, बटन बना हुआ होता है साइंटिफिक कैलकुलेटर पे अगर आप अपने देखो ना। और दूसरी चीज़ होती है कोसाइन, ठीक है, ये इसका कॉस के नाम से बटन बना हुआ होता है आपके कैलकुलेटर पे। और थर्ड जो चीज़ ऐड हो रही है वो हो रही है जी टेंजेंट, ठीक है। ये जो है ये आपके टेन के नाम से जो है वो कैलकुलेटर पे लिखा होता है। बट अभी आपको कैलकुलेटर को यूज़ नहीं करना क्योंकि इस एक्सरसाइज में सिर्फ मैं ये बताऊंगा कि इनकी मदद से साइन कॉस टेन के आप किस तरह जो है वो ट्रायंगल्स की साइड्स को जो है वो फाइंड कर सकते हो, ठीक है। और साइन कॉस टेन के फार्मूलाज किस तरह जनरेट होते हैं वो बताऊंगा, क्योंकि इन तीनों के फार्मूला हैं, ठीक है। ओके, फर्स्ट ऑफ ऑल मैं बनाने लगा हूँ एक ट्रायंगल ताकि आपको शुरू से और आसानी से समझ आए। ये है हमारे पास एक राइट एंगल ट्रायंगल, ठीक हो गया। नॉर्मली हम जब पिछला एक्सरसाइज कर रहे थे उसमें हम इसको लिख देते थे जी हाइपोटेनस, ठीक है। ये वाली जो हमारी साइड होती थी इस साइड को हम लिखते थे हाइपोटेनस, क्योंकि ये टेढ़ी होती थी, स्ट्रेट नहीं होती थी, स्लांट लाइन होती थी, इस वजह से इसको हाइपोटेनस का नाम दिया जाता था। और दूसरी इसकी रीज़न ये होती है कि जो 90 डिग्री का राइट एंगल में, राइट एंगल ट्रायंगल में एंगल बन रहा होता है, इसके बिल्कुल फेस पे लेंथ दी गई होती है, इसलिए भी इसका नाम हाइपोटेनस रखा जाता है। तो हाइपोटेनस तो ऐसी एज इट इज़ ही यहाँ पे रहेगा।
दो लफ्ज़ और ऐड हो जाएंगे, एक चीज़ हो जाएगी ऑपोजिट और एक वर्ड ऐड हो जाएगा एडजेसेंट। अब ऑपोजिट और एडजेसेंट का मतलब क्या है कि देखो यार, अगर उसने हमें क्वेश्चन के अंदर फ़र्ज़ करो यहाँ पे दिया हो एंगल ए या यहाँ पे दे दिया हो एंगल बी, ठीक है, मतलब एंगल वो दोनों में से कहीं पे भी किसी भी जगह पे दे सकते हैं 90 के एंगल के अलावा, तो उस एंगल के जो सामने बिल्कुल जो होगी ना लेंथ, उसको ऑपोजिट लेंथ कहेंगे, ठीक है। और जो उसके एंगल के बिल्कुल ये नीचे यहाँ पे होगी लेंथ और स्ट्रेट लेंथ होगी, उसको हम एडजेसेंट कहेंगे, ठीक है। यहाँ तक तो हमें समझ आ गई है, ठीक है। अब हमने साइन कॉस टेन के ए के एंगल के हिसाब से अगर हम फॉर्मूला बनाएं तो देखो, ये अगर वैसे साइन कोस टेन का फार्मूला क्या होता है, सिंपल मैं अगर फार्मूला आपको बताऊं तो साइन का होता है, अच्छा एक और चीज़ याद रखना, ये साइन कोस टेन किसी भी एक एंगल के ऊपर लगाए जाते हैं। जैसे ये हमें एक एंगल दिया हुआ था क्वेश्चन में, उसने उसके ऊपर लगा, ठीक है, बिला वजह किसी राइट एंगल ट्रायंगल के ऊपर नहीं लगाने के, हाँ जी मैं 90 या वो इस तरह के, ये उसने एंगल मेंशन किया होता है क्वेश्चन के अंदर। अभी आगे जाके जब मैं आपको क्वेश्चन दिखाऊंगा वहाँ जाके आपको पता लगेगा कि क्वेश्चन के अंदर मेंशन। जैसे सबसे पहले हम साइन का फॉर्मूला देख लेते हैं। साइन का जो फॉर्मूला होता है ना यार, वो होता है ओपोजिट, मैं यहाँ पे सिर्फ ओ पी पी लिख रहा हूँ, ओपोजिट डिवाइडेड बाय हाइपोटेनस, ठीक है, मतलब कि ओपोजिट डिवाइडेड बाय हाइपोटेनस, ये वाली लेंथ और ये वाली लेंथ आपस में डिवाइड होंगी। अच्छा जी, उसके बाद जो आपका कॉस का फार्मूला होता है, मतलब कोसाइन का फार्मूला होता है, वो होता है जी एडजेसेंट डिवाइडेड बाय हाइपोटेनस, ठीक है। अच्छा, और जो आपके टेन का फार्मूला होता है वो होता है ऑपोजिट डिवाइडेड बाय एडजेसेंट, ठीक है। ये तीन फार्मूलाज होते हैं जिनसे आपने अब ये फाइंड करना है जो जो वो हमें क्वेश्चन में देगा, ठीक है।
अभी तक आपने सिर्फ इतना ही समझना है क्योंकि ये है हमारी इजी क्वेश्चंस की वीडियोस। इससे जो नेक्स्ट वीडियो आएगी उसके अंदर मैं आपको जब थोड़े मीडियम इंटरमीडिएट फिर हम उसका उतना पार्ट अगली वीडियो में समझाएंगे ताकि आपको आसानी से समझ आए। तो यार इसकी दो क्वेश्चंस भी देख लेते हैं। पहला क्वेश्चन है ये, वो कहता है for each of the right angle triangle find hypotenuse, opposite side और एडजेसेंट साइड। ठीक है, अब मैं यहीं पे इस क्वेश्चन को कर लेता हूँ बड़ा ताकि हम इस क्वेश्चन के ऊपर ही क्वेश्चन को कर लें सॉल्व। ओके, ये हो गया क्वेश्चन बड़ा। अच्छा जी, यहाँ पे उसने बोला है कि हमें हाइपोटेनस चाहिए, हमें ऑपोजिट साइड चाहिए और हमें एडजेसेंट चाहिए, तीनों, और किस एंगल के, एंगल ए के। ठीक है, एंगल ए उसने दो दफ़ा बोला है। ओके, तो एंगल ए हम सबसे पहले फाइंड कर लेते हैं कौन सा है। तो एंगल ए हमारे पास ये है। अब इसकी सबसे पहले हमने ऑपोजिट साइड देखनी है, तो ये हमारी हो गई ऑपोजिट, ये हमारी ऑपोजिट साइड हो गई ये वाली, बिल्कुल एंगल के जो सामने है। अच्छा, दूसरी जो आएगी हाइपोटेनस, वो हमेशा हाइपोटेनस टेढ़ी लाइन को कहते हैं, जो स्लैंट लाइन होगी तो हाइपोटेनस तो ऑब्वियसली यही ही होगा। ठीक है, अच्छा सेकंड चीज़ जो हमारे पास आ रही है वो आती है जी एडजेसेंट। तो एडजेसेंट वो होती है जो बिल्कुल एंगल के साथ स्ट्रेट लाइन हो, तो ये हमारी एडजेसेंट आ गई। ठीक है, ये हमने ए पार्ट को किया। अच्छा, ऊपर से रेज करता हूँ, अब इसी तरह हम बी पार्ट को करते हैं। ठीक है, बी पार्ट में देखो हमें एंगल क्या दिया हुआ है, ये दिया हुआ है ए। अब इसके वो कहता है जी सबसे पहले ओपोजिट आपने बताना है, तो ए का मुंह अगर आप सेंटर देखो तो ओपोजिट लेंथ तो ये बनती है, तो ओपोजिट ये हो गई, दूसरी एडजेसेंट ये हो गई, ठीक है, तीसरी हाइपोटेनस ये हो गया। अब आप कहोगे यार ये तो टेढ़ी लाइन नहीं है, ये तो सीधी लाइन है। तो यार गौर से देखो, स्लैंट लाइन ट्रायंगल में वो होती है जो 90 डिग्री के फेसिंग पे होती है। दूसरी निशानी आपको ये है, तो 90 डिग्री के फेसिंग पे ये लाइन बनी हुई है, तो 90 डिग्री के फेसिंग पे मैंने पहले ही बताया था हाइपोटेनस ही होता है, उसके अलावा कोई और लेंथ नहीं हो सकती। ठीक है, राइट एंगल ट्रायंगल में सिर्फ ये भी बात याद रखना। अच्छा आगे देख लो अगला क्वेश्चन।
अगले क्वेश्चन में उसने जो है हमें लेंथ्स दी हुई हैं ट्रायंगल की, दो ट्रायंगल्स उसने हमें दिए हुए हैं। अगर मैं यहाँ थोड़ा बड़ा कर लूँ तो देखो, दो ट्रायंगल्स उसने हमें दिए हुए हैं। सबसे पहले हम ए वाले ट्रायंगल को सॉल्व करेंगे। अच्छा जी, वो कहता है साइन ए निकालना है। साइन का फार्मूला फर्स्ट पार्ट में वो कहता है जी साइन ए निकाल दो। साइन ए का फार्मूला क्या है, साइन का फार्मूला क्या है, अभी मैंने आपको पहले समझाया, ठीक है, हम ऊपर देख लेते हैं। साइन का फार्मूला है हमारा ये ऑपोजिट डिवाइडेड बाय हाइपोटेनस, ठीक है। <clears throat> तो सबसे पहले हमने इधर देख लेना है ऑपोजिट कौन सा बनता है। पहले हम ये देख लेंगे कि उसने एंगल कौन सा मेंशन किया है। एंगल उसने कहा है for each of the right angle triangle state the value of sine A. Sine A, ये ए जो है, ए का मतलब होता है एंगल, मतलब कि वो, वो साइड जिसका एंगल दिया हो, वो कॉर्नर जिसका एंगल लिया हो, तो यहाँ पे ए का कॉर्नर ये बनता है। तो हमें यहाँ से देखना है ऑपोजिट और एडजेसेंट और हाइपोटेनस, ठीक है। साइन ए में हम ए पॉइंट से देखेंगे तो बिल्कुल ऑपोजिट जो है वो हमारे पास फाइव सेंटीमीटर बनता है, मतलब ये ऑपोजिट हो गया। और हमें चाहिए हाइपोटेनस, हाइपोटेनस हमारा ये है नाइन्टी डिग्री की फेसिंग पे थर्टीन सेंटीमीटर, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, sine A is equals to five divided by thirteen, opposite divided by thirteen, बस ये आपका फर्स्ट पार्ट सॉल्व हो गया, ठीक है। अब आ जाओ पार्ट टू पे। पार्ट टू पे वो क्या कहता है, वो कहता है जी कॉज ए निकालना है, फिर निकालना ए से ही है। तो, तो आप क्या करो, ए को उसी तरह रहने दो, ये मार्क फिगर्स मैं रेज कर देता हूँ। अच्छा जी, कॉज का फार्मूला क्या था, एडजेसेंट डिवाइडेड बाय हाइपोटेनस। तुम्हारा एडजेसेंट कौन सा बनता है, एडजेसेंट हमारा ये वाला बनता है, बिल्कुल जो एंगल के साथ हो। तो एडजेसेंट ट्वेल्व है और हाइपोटेनस फिर हमारे पास थर्टीन ही है, तो हमने उसी तरह जो है ट्वेल्व डिवाइडेड बाय थर्टीन इधर लिख देना है। ये हमारा कॉस ऑफ ए आ गया, ठीक हो गया, ओके जी। अब हम आ जाते हैं अपने, अ, थर्ड पार्ट के ऊपर जो कहता है टेन ऑफ ए, ठीक है, टेन ऑफ ए, ए से ही हमने टेन देखते हैं। अब टेन का फॉर्मूला क्या था, टेन का फॉर्मूला था ऑपोजिट डिवाइडेड बाय एडजेसेंट, मतलब ऑपोजिट हमारे पास, अ, ये है और एडजेसेंट हमारे पास ये है, ठीक है। तो ऑपोजिट डिवाइडेड बाय एडजेसेंट का मतलब क्या हुआ कि फाइव डिवाइडेड बाय ट्वेल्व, ठीक है।
अच्छा, उसके बाद पार्ट फोर के अंदर वो आपको कहता है जी साइन बी निकालना। अच्छा, यहाँ पे वो उसने एंगल चेंज कर दिया, वो कह रहे जी साइन बी निकालना है, बी। तो अब हम क्या करेंगे, हम बी से, बी वाले एंगल से, बी वाले पॉइंट पे एंगल लेंगे। बी वाले पॉइंट पे ऐसे करके टेढ़ी लाइन बनाए ताकि हमें पता लग जाए बी इज और एंगल, ठीक है। अच्छा जी, तो साइन का फार्मूला हमारा क्या था, ऑपोजिट डिवाइडेड बाय हाइपोटेनस, ठीक है। तो इसी तरह हम साइन का फार्मूला लेंगे। अब हमारे पास ऑपोजिट क्या आ रहा है इधर, ऑपोजिट इस एंगल के बिल्कुल ऑपोजिट हमारे पास आ रहा है ट्वेल्व सेंटीमीटर, हाइपोटेनस पूरे क्वेश्चन में सेम ही रहेगा थर्टीन सेंटीमीटर, ठीक है। तो इधर हम लिख देंगे जी twelve divided by thirteen, opposite divided by hypotenuse, ठीक है। उसी तरह कॉस ऑफ बी निकालेंगे, उसी तरह टेन ऑफ बी निकालेंगे, ठीक है। उसके बाद सेकंड ये जो बी पार्ट है इसके अंदर भी ऐसे ही हम एंगल लेंगे, उसके सामने मतलब फार्मूला देखेंगे, उसका ऑपोजिट देखेंगे और उसका वो आप निकाल लोगे इजीली। और हाँ, नाइन्टी के एंगल से कभी भी ना लेना, नाइन्टी के एंगल से साइन कॉस टेन नहीं लिया जाता है, इस पे एरर आ जाता है, ठीक है। तो यार इस वीडियो, ये वीडियो थोड़ी छोटी थी, इस वीडियो में इतना ही, क्योंकि यार इतना भी अगर आप अभी एकदम बेसिक पर समझ जाओ तो आप तक आपको मतलब थोड़ा बहुत बेसिक समझ में आ जाएगा। नेक्स्ट थिंग जो होती है ना वो ये होता है कि आपने इसको कैलकुलेट किस तरह करना है, ठीक है। मतलब अगर मैं आपको शॉर्ट फॉर्म में बताऊं तो आपके पास हर दफ़ा यूँ नहीं है, कभी-कभी आपके पास ये भी आ सकता है, वो कहता है यार साइन थर्टी निकाल दो, तो आपको इसको कैलकुलेट करना पड़ेगा। कैलकुलेट करने के लिए आपने जो कैलकुलेटर पे आपके बटन होता है ना साइन, वो साइन का बटन और उसके साथ आपने थर्टी राइट करना है, पहले साइन का बटन दबाना है, फिर थर्टी लिखना है, फिर आपने इक्वल का बटन दबा देना है, तो आपका वो ज़ीरो पॉइंट समथिंग में वैल्यू आएगी, वो आपका साइन थर्टी होगा। अभी इस तरह की चीज़ें जो है वो हम नेक्स्ट वीडियो के अंदर देखेंगे। तो इस वीडियो में यार सिर्फ इतने को प्रैक्टिस करो, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए please like and subscribe my channel.